हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका सौगत है रैंक वन पर दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डैली कापिटल वर्सी लगनों के पीच में मैच कहला जाने वाला है पंदरवा आज ये मैच खेला जाएगा दोस्तो इवनिंग में ये मैच कहला जाएगा और स् स्कूर है वो 175 का है सेगंड इनिंग का 164 का है दोस्तो तो कहीं न गहीं बैटिंग फ्रेंटली विकेट नजर आ रहा है जैसे कि आप देख रहे हो एवरेज स्कूर से पता चल रहा है 20 ओवर में अच्छा का सा स्कूर बनता हुआ नजर आ रहा है दोस्तो वहीं अगर बात क जाए स्पिनर और पेसर रेशियो की तो स्पिनर का रेशियो 1 इनिंग में 7 विकेट है और पेसर का 18 विकेट है दोस्तो और second इंолжombinação का बैक ग्लग करें इस पेसर्स डॉमिनेट कर रहे हैं, इस विकेट पेस में कोई दोराई नहीं है, कि पेसर्स के लिए अच्छा विकेट नाजर आ रहा है, लेकिन आपको ये भी गोर करना चाहिए, कि जब आप पेसर्स और स्पिनर्स के जो ओवर हैं निकालोगे, उनका अगर रेशियो निकालोग देखिए, एक ऐसा विकेट है ही है, जो बैटिंग के लिए अच्छा है, जिसमें दोनों गैनवाजों को हेल्प है, चाहे वो स्पिनर हो, चाहे पेसर्स हो, थोड़ा सा पेसर्स को सपोर्ट कर रहे हैं, इसमें कोई दोराई नहीं है, लेकिन अगर ओबर की संक्या के जो की बात की जाय तो वो भी आप यहां पर चेक कर सकते हो, अब बात करेंगा डैली गपिटल की, पॉसिबल पिलेंग 11 क्या रहेंने वाली है, और क्या हो सकती है दोस्तों, मतलब पॉसिबल प्लेंग 11 क्या रहीगी और पर्फोरमांस क्या रही है अब तक की, तो देखिए यहाँ पर डेविड वार्णर और नॉटजे यह दोनों ही काफी जबर्जस खिलाड़ी हैं डेविड वार्णर आपको पता है कि ओपन करते होगे नजर आएंगे और IPL में इनके जो स्टैट्स है वो काफी मजबूत हैं इसमें कोई दोराएं नहीं हैं वर्ल लेवल के रहे हैं आप बहुत अच्छी तरीके से इनके बारे में जानती होगे दोस्तों तो यह दोनों ही काफी जबर्जस और इंपोर्टेंट प्लेयर हैं यह चीज़ जरूर धियान लखिएगा फिर अब पर्फोर्मेंस की बात की जाए तो देखिए प्रितिफिशा का प्रतेशन पहले मैच में 38 रन बनाये थे काफी अच्छा रहा था दूसरे मैच में 10 रन बनाये मदीब एक डिफ्रेंसल पिक हो सकते है क्योंकि डाउन बैटिंग करते हुए नजर आ रहे हैं और आपको पता है कि वन डाउन बैटिंग करने वाला जो प्लेयर होता है वो उसके पास रहती है पूरी की पूरी अपनी इनिंग को बिल्ड करने की तो देखें पिछले दो मैचों से खास नहीं कर पाया है लेकिन दोस्तों अगर आज फिर कंटीन्यू करते हैं वन डाउन पर तो ओविसली एक डिफ्रेंसल पिक बन सकते हैं अगर कंटीन्यू ये वन डाउन पर करते हैं तो फिर रिशाप पंत की बात की जाए तो आप जानते हो कि टी 20 के काफी धाकड़ बल्ले बाजों में से एक हैं पहले पहले मैच में तो कुछ खास अचा है इनका प्रदेशन नहीं रहा था लेकिन दूसरे मैच में लोने 43 रन की शांदार इनिंग खेली थी लली मैचों में ज्यादा प्रभाब छोड़ने में काम्याब नहीं हो पाएं अक्षर बडेल ने 38 रन पहले मैच में काफी गजब का प्रदेशन किया नौट आउट बनाए फिर इसके लावा दूसरे मैच में 8 रन का योगदान दिया सरदीव ठाकुर पहले मैच में काफी अच् रिशब बन्त ये बैटिंग सेक्षन से इंपोरेंट पिक रहेंगे लली तियादव और रांडर के तोर पे पूरी तरीकी से एक इंपोरेंट पिक रहेंगे को कि बैटिंग तो अच्छी करी रहे है और किस मैच में बॉलिंग अच्छी डाल दे ये कहा नहीं जा सकता दोस् मैच के लिए भी फिर यहाँ पर अक्षर पडेल, कुल्दी प्यादव, नौट से और रहमन तो ये इंपोर्टेंट पिक है यहाँ से आप अधिक साधिक प्लेयर को पिक करने का प्रयास कीजिएगा अपनी टीम के लिए हाला कि देखिए मंदीप को में एक डिफरेंसल पिक बताना चाओंगा डेली कैपिटल की तरफ से आज के मैच में फिर यहाँ पर अगर बॉलिंग पर्फोमेंस देखी जाए तो दोस्तो बॉलिंग पर्फोमेंस में रहमन का परदेशन काफी अच्छा रहा था इन्होंने लास मैच किला था तीन विकेट हासिल किये थे खली ल ब्यादब का परदेशन दोनों मैच मेच रहा है टोटल चार विक डिनोंने हासिल किये बॉलिंग की ओपनिंग कौन कराता हूँ नजर आ सकता है और दैथोबर में बॉलिंग कौन कराता हूँ नजर आ सकता है तो ये भी हम चेक कर लेते हैं देखे सरदिल ठाकुर रहमन खल लिठाकुर तो ये लाश्ट के जो चार वर बसते हैं ये तीन गैंदबाज आपको डालते हूँ नजर आ सकते हैं दोस्तो अब बात करेंगे फुल इसक्वाइट की बैटिंग और बॉलिंग स्टाइल की तो बैटर्स हैं दोस्तो बैटर्स का आप चेक कर सकते हो जैसे इनों ही अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं इस वक्त इसमें कोई दोराई नहीं है लास्ट मैच में दोनों ने मिलकर पांच विकट हासिल किये थे तो ये चीज़ ध्यान रखेगा नौट से राइड आम फास्ट मीडियम गैंदबाज लेकिन देखिए आज ये फिट हो चुक इसमें कोई दोराई नहीं है और नौट से की बात की जाए तो नौट से के स्टैट्स आप चेक कर सकते हो दोस्तो 22 आईपल मैचेस खेले हुआ है 34 विकेट हासिल किये हुए दोस्तो और हाइस्ट है 3 विकेट 33 देकर तो नौट से और डेविट वार्नर दोनों ही काफी क्योंकि अगर मैं बारी-बारी से बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जागा दोस्तो फिर यहां पर अब बात करेंगे फर्स्ट और सेकेंड इनिंग में स्टैट्स की तो देखें डेविट वार्नर का हम बात कर लेते हैं सबसे पहले फर्स्ट इनिंग में इन्होंने फर्सट इनिंग में इन्होंने बैटिंग की है 5000 प्लस का स्कोर बनाया हुआ और 39 का इनका एवरेज है तो दोस्तो काफी बढ़िया खेलते हैं यह फर्स्ट इनिंग में जरूर कम है लेकिन देखें रन 5000 प्लस ही है आप यह देखिए तो फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा काफी अच्छा खेलते हैं इनका दिन होने पर यह किसी भी इनिंग में अच्छा कर जाएंगे हाला कि अगर देखा जाए तो फर्स्ट इनिंग थोड़ा सा बैटर नजर आ रहे है यह इसी तरीके सा आप सभी प्लेयर्स का चेक कर सकते हो दोस्तो फर्स्ट इनिंग में कौन परदशन तो देखिए दो ही प्लियर हैं जोनोंने यहां पर एक मैच केला है डेविड बॉर्णन है जोनोंने 46 रन बनाए है 46 आई एवरेज है पर मिसल मार्स ने खेला हुआ है दो मैच खेले हुआ है 48 रन बनाए हुआ है और 24 का इनका एवरेज है तो दोस्तों बाकी यहां अब बात करते हैं लगनोगी दोस्तों लगनोगी तरफ से यहां पर केल राहुल जोकी लास मैच में काफी अच्छा दिखे उससे पहले भी इनोंने 40 रन का स्कोर किया था और कुंटेंडिकॉक की बात की जाए तो तीन मैचों में एक में हाफ सेंचरी जड़ चुके हैं और लेफ्टरी हैं यह और जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में आपको बताया था जब इनका मैच हुआ था कि वासिंटन सुंदर से इनको समल के खेलना होगा और आपको याद होगा तो वासिंटन सुंदर ने ही इन दोनों के विकेट हासिल कर लिये थे इसलिए अगर को याद होगा तो हमने हैट टो हैड स्मॉल लिग में दीबक हुड़ा को पिक किया था कि अगर विकेट जल्दी किरता है तो दीबक हुड़ा काफी अच्छी बैटिंग कर जाएंगे और देखिए वैसा ही हुआ दीबक हुड़ा ने 50 भी मारी थी शान्दा और हमको मैच व चार प्लेयर्स पर ज्यादा डिबेंड है तो यह इन चार में से कम से कम तीन प्लेयर्स को आप अपने टीम में जरूर पिक करके चलिएगा वहीं यहाँ पर अगर बात की जाए मारका इस्टोने से आपको खेलता हुए नजर आ सकते हैं आज के मैच में क्योंकि दोस्तों य यह तीम से जुड़ चुके हैं अब यह देखना है कि यह क्या बोलते खेलते हुए नजर आएंगे की नहीं आएंगे आज के मैच में फिर इंपोर्टेंट पिक की बात की जाए तो यहाँ पर जैसन होल्डर इंपोर्टेंट पिक रहने वाले दोस्तों तो यह 5 में इंपोर अब मार्गे श्टोनिस खेलते हुए नजर आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर हम 4 प्लेयर ही खिला सकते हैं तो उसके अकॉर्डिंग में नहीं पर टीम लिखी हुई है बट देखते हैं क्या रहने वाली है प्लेइंग 11 यहाँ पर अगर बात की जाए बालिंग पर्फोर्म पर टीम का पहला है तो आपके याद होगा जब इस टीम का पहला मैच हुआ था तो हमने दीफकट फूटा को अपने टीम में सामिल किया था क्योंकि हमें आइडिया था कि दीफकर खूटा काफिया चा कर सकते हैं और वैसा ही कुछ देखने को हमें मिला भी था इसके लाबा यहाँ पर balling देख सकते हो दोस्तो opening की balling कौन कराता हुआ नजर आएगा और death over में balling कौन कराता हुआ नजर आएगा देखे death over में यहाँ पर Andrew Tye का नाम यहाँ पर लिग दिया है फिलाल लेकिन अगर देखे यहाँ पर आवेश खान और Jason Holder death over में balling करा सकते हैं अगर देखे playing 11 आने के बाद कैसा हो सकता है और सुरुबात में Jason Holder और आपका आवेश खान कौनाल पांडिया यह opening कराते हुआ नजर आ सकते हैं लेकिन Andrew Tye अगर playing 11 में सामिल होते हैं अगर देखे बारी बारी से बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा इसलिए आप वीडियो को पॉस करके आसानी से सभी प्लेयर्स का स्टैट्स जैसे Marcus Tonisar है इन्होंने 183 मैचिस के लिए हुए T20 के और यहाँ पर 164 रन मनाए हुए है टोटल इन्होंने 3800 का प्लस का स्कोर है इनका 170 147 का हाइश्ट है जो कि इन्होंने बिग बैस लीग में बनाए था अगर आपको याद होगा तो और 30 का इनका एबरेज है तो इस तरीके से आप सभी प्लेयर्स का चेक कर सकते हो दोस्तो वहीं अगर बात की जाए इनकी बॉलिंग की तो टोटल 183 मैचिस के लिए हुए 109 इनिंग्स के लिए हुए हैं और 81 इनों ने विकिट भी हासिल किये हुए इस रिसेंट फॉर्म आपका इनका चेक कर सकते हो तो दोस्तो अच्छे खिलाड़ी हैं और राउंटर के तोड़ पर काफी अच्छी भूमिगा निवा सकते हैं ये चीज़ ध्यान रखिएगा इसके लावा दोस्तो यहाँ पर आप सभी प्लेयर्स के चेक कर सकते हो देखे अगर मैं बारी बारी से बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जागा पर्फोर्मेंस चेक कर सकते हो फर्स्ट इनिंग और सइकर इनिंग में पर्फोर्मेंस कैसी है के लुइग लावा दोस्तो यहाँ पर इरवलिट लूस की बात की जाये तो यहाँ पर इरविन लूस की बात की जाये तो दोस्तो यह भी एक अच्छे खिलाड़ी है दोस्तो फर्स्ट इनिंग में रुन काफी अच्छे बनाये हुए है, बड़ा हैं अब इसके लब के लिए यहाँ पर आगर बात कि जाए, मनेश पांडर। 75 matches खेले हुए, 74 inning खेले हुए, 81 wicket हासिल किये हुए है, और second inning में 70 wicket हासिल किये हुए है, इस तरीके से आप सभी players का check कर सकते हो, अब अगर बात की जाए हैं आप परफोर्मेंस की तो वो भी check कर सकते हो, venue performance का रहा है, venue यानि pitch पर कैसा record रहा है दोस्तो, players का, देखें बहुत को पता है, पहले बनाये थे, आप आद में बैटिंग करते हुए, प्लीज कमेंट करके बताइए का अगर आपको याद आ रहा है तो, फिर यहाँ पर अगर बात की जाए, दीपक हुड़ा की तो दोस्तो, देखें, दीपक हुड़ा का परदेशन काफी अच्छा रहा, 50 one run क स्कोर क्या, आप मुझे लगए, पहले बैट करते हुए, क्योंकि दीपकुड़ा ने यहाँ पर 50 one run भी बनाये थे, और मनिस पांडे का 20 का इन का अवरेज है, बाकी बालिंग में चेक कर सकते हो, आवेसकान ने एक ही मैच के ला, चार विकेट हांसिल कर लिए, जैसन आपस में खेलती हैं, तो प्लेयर्स कैसा प्रदेशन करते हैं, यह चीज़ जुरूर देख लीजेगा आप, यहाँ पर मौझूद है, head to head यहाँ पर देखे, लखनो वर्सेज डीसी के बीच में जो प्लेयर खेलते हैं, जैसे कुंटन डिकॉग का एवरेज का अच्छा है दोस्तों, खेलते हुए, 27 का है, केल राहूल दोस्तों, 25 का है, और इर्बन लिउस का काफी विसेश है, दोस्तों डेली के साथ प्रदेशन का काफी अच्छा रहता है, 48 का इनका एवरेज है, दो मैचीस है, हालाकि खेले हुए हैं यहाँ पर, तो इस तरह आप सभी प्लेय मैं जैसे की, इसान किशन और पैट कामिंग्स के बारे में मैंने बताया था, कि यह देखे, टीम कॉमिनेशन तयार करने में काफी काम आता है, प्लेयर बैटल, तो आपको याद होगा कि कुछ टीम में जिसमें हमने पैट कामिंग्स को पिक किया हुआ था, तो वहाँ पे हम दोस्तों टीम कॉमिनेशन तयार करने के लिए काफी काम आता है, जैसे कि आप यहाँ पे देखना चाहोगे, तो डेविड वार्नर जैसन होल्डर के सामने खेलते हुए, टोडल देखे, 28 गैने खेली है, 27 अन में आया है, और एक बार इन्होंने इनको आउट किया हुआ है, जैसन होल्डर ने डेविड वार्नर को, तो कहीं न कहीं स्ट्रकल करते हैं, क्योंकि स्टाइक रेट बहुत ज्यादा बैटर नहीं है, 100 से नीचे है, और एक बार विगट भी इन्होंने चटका है, वहीं रिशब पंत और कुनाल पांडिया की बात की जाए, तो बड़े कमा कर सकते हो, कि जिस टीम में आप कुरान पांडिया को पिक करो, उस टीम में आप रिशब पंत को पिक मत करो, तो इन दोनों को साथ में पिक मत करो, तो यह चीज ऐसा कर सकते हो दोस्तों आप, यहाँ पर अगर बात की जाए, रिशब पंत की और जैसन होल्डर की तो जैसन हो वहीं रिशब पंत और रभी विस्नोई की बात की जाए तो देखें तेहीस बॉले खेले हुए हैं 24 रन बनाये हुए हैं और एक बार आउट किया हुआ है इसी तरीके से आप सभी बिलेर्स का चेक कर सकते हो और सभी बिलेर का चेक करके आप उस तरीके से टीम कॉमिनेशन भी तेयार कर सकते हो दीखें के लावा का चेक कर लेते हैं केल रहुल काफी अच्छा खेलते हैं दोस्तों सरदिल ठाकुर के सामने 27 बॉल खेले हुए हैं 54 विकेट 54 रन बनाये हुआ और एक बार ही आउट हुए हैं इसके लाबा केल रहुल और सकाधिया की बात की जाए तो द दो बार विगट भी दिया है वही यहाँ पे दूस्तों खली लामध की बात की जाए तो देख सकते हो दोस्तों आप इसके लाबा ए पटेल ए पटेल कुंटन लिकॉक के सामने दूस्तो आप देख सकते हो काफी अच्छा खिलते कुंटन लिकॉक एप पटेल को अक्षर प्रफोर्मेंस भी काफी अच्छा रहा है दोनों मैचों में सबसे बर्वसेबंद खिलाड़ी अपनी टीम के हैं इसलिए दोस्तों हम इनको पिक कर रहे हैं टेक्निकली स्ट्रॉंग है टिककर भी खेलते हैं तेजी से स्कोर भी कर सकते हैं अपने इसाब से वहीं कुंटेंट डिकॉक को हम पिक कर रहे हैं दोस्तों लास्ट मेच में अच्छा परदेशन नहीं करके आएं लेकिन दोस्तों एक अच्छे गिलाड़ी है टी-20 के और रिसेंट फॉम भी इनका काफी जबरजस्त तरह है इनको इग्णोर नहीं किया जा सकता है दोस्तों इसलिए हम इनको जो कि दोस्तों विद और मैं की जा सकता है तो दोस्तों बैटिंग सेख्शन से हमने डेविड वार्नर को पिक्की हो इनका सेलेक्शन परतिशत बहुत जयादा नहीं है दोस्तो लेकिन डेविड वर्नर IPL के बहुती शांदार खिलाड़ी हो में से एक है और काफी अच्छा record है काफी अच्छा strats है इनका दोस्तो ओपन करेंगे अपनी टीम के लिए इर्वन लुइस को pick करके चल रहे है दोस्तो जिनका average इस टीम के साथ खेलते हैं काफी जवर जासता है दोस्तो दो मैचों में 48 का इनका average है इसके लाबा यहाँ पर हमने pick क्या हुआ है मंदीप सिंग को देखे ये player हमारी नजर में एक differential pick साबित हो सकता है इस team के लिए अगर ये one down फिर से batting करते हुए नजर आते हैं तो तो इसलिए हम इनको pick करके चल रहे हैं दोस्तो बाकी जैसा भी होगा वो मैं आपको अपने telegram channel rank 1 पर provide करा दूँआ तो वहाँ जरूर जोड़ जाहिएगा अब आप क्या कर सकते हो यहाँ पे रिमूल पावल पृत्वी शाह किसी भी लीग के लिए pick बन सकते हैं पृत्वी शाह का आप देख सकते हो कि selection परतिशत काफी high है यहाँ पे आयूस भी किसी भी लीग के लिए pick बन सकते हैं आपकी team के लिए तो 3 player किसी भी लीग के लिए 1, 2, 3 grand league की बात की जाए तो मनिस पांडे grand league के लिए pick बन सकते हैं वहीं differential pick किसी भी लीग की team के लिए मन्दीप हो जाएंगे अब अगर बात की जाए यहाँ पर arounder section की तो arounder section से हमने Jason Holder को pick किया हुआ है दीपक Hudda को pick किया हुआ है तो दो player हम all arounder section से pick कर के चल रहे हैं अपरी team में हाला कि ललीत यादव किसी भी league के लिए pick बन सकते है दोस्तों आपकी team के लिए आप इनको किसी भी league के लिए pick कर सकते हो फिर अक्षर बडेल किसी भी league के लिए और कुनाल पांडिया किसी भी league के लिए pick बन सकते है वहीं यहाँ पर बात की जाए बॉलिंग section की तो नॉटजे को हम pick कर के चल रहे है आवेश खान और कुल्दीव यादव को हम pick कर के चल रहे है इस team के लिए तो इस तरीके से ये हमारी team हो जाएगी दोस्तो team मैं यहाँ पर अगर रहेमन की बात की जाए तो किसी भी league के लिए pick बन सकते है रहेमन Andrew तय अगर खेलते हो उने जडर आते है तो किसी भी league के लिए pick बन सकते है खाली लेवन्थ खेलती हो नेजर आते हैं तो किसी भी लीग के लिए पिक बन सकते हैं तो आप ध्यान रखेगा Grand League के लिए जो पिक बन सकते हैं उनको आप Grand League की टीम अगर अगर अधिक साधिक बनाते हो तो उनमें पिक कर सकते हो अब बात करेंगे Captain Vice Captain की तोड़े आपर स्मॉल लीग या फिर Grand League आप Captain Vice Captain चूज कर सकते हो इसके लाब यहाँ पर बात की जाए Grand League के लिए Captain Vice Captain की Captain for Grand League तो डेविड वारन और कुंटन डिकॉक को पिक किया हुआ है थोड़ा सा लग रहा होगा आपको लेकिन देखी दोनों ही किलाडी काफी अच्छे है और दोनों ही अपना दिन उनने पर काफी अच्छा परदेशन कर सकते हैं आप चाहें तो इनको किसी for Rank 1 में हमारा ये बताने का प्रियास रहता है कि आज के मैच में यानि इस होने वाले मैच में कौन प्लेयर हो सकते हैं जो best performance कर सकते हैं तो हमारा मानना है के लाहल और जैसन होल्डर इन दोनों में से कोई है कि या दोनों ही काफी अच्छा परदेशन कर सकते हैं दोस्तो इस के होने वाले इस मैच में हैं जैसा कि आपको पता है कि Rank 1 कैप्टन में हमारा प्रियास रहता है कि कैप्टन वाइस कैप्टन का best pair बना कर हम आपको दें अब बात करेंगे head to head small league के लिए captain wise captain की तो head to head small league के लिए केल रहा हो लो हमारे captain pick रहेंगे और जैसन होल्डर रहने वा मर्जी से भी captain wise captain select कर सकते हो अब देखे team 7 team 7 sorry team 7 team 7 हो जाएगी head to head small league के लिए तो ये चीज़ द्यान रहेंगे अब बात करेंगे six grand league की team के बारे में तो ये six grand league की team हमने बनाए हुई है जिसमें सबसे पहले बात करते हैं team one के बारे में direct team प्रिवू की यहाँ पर team one का team प् पिक रहेंगे और wise captain pick रहने वाले हैं जैसन होल्डर रिशब पंत रहेंगे विकेट कीपर सेक्षन से डेविड वॉर्नर रहेंगे इर्वन लुइस पी शाह यानि पृत्वी शाह रहने वाले हैं दीपा घुड़्डा आवेश खान कुल्दी व्यादव सर्दिल ठाकुर न दोस्तो यह production continue कर जाते हैं इसलिए दोस्तो हम इन दोनों को captain wise captain pick कर रहे हैं इस team के लिए यानि कि दोस्तो head to head small league के लिए इन दोनों को captain wise captain pick कर रहे हैं और grand league की team के लिए इन दोनों को captain wise captain pick कर रहे हैं उमीद करते कि वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा तो please एक like जरूर कर तो प्लीस एक लाइक जरूर कर दीजेगा कुई कि दोस्तो वीडियो बनाने में काफी मेहनत लगती है वहीं अगर बात की जाए टीम 2 की तो टीम टू में दोस्तो के लावर हमारे के रहेंगे जैसान होल्डर ही हमारे वाइस कैपटेन पिक रहने वाले है हाला कि आप क्या कर स से तीनों ही विकेट कीपर को हम पिक करके चल रहे हैं अपरी डीम में जहां पर केलावल हमारे कैप्टेन पिक रहने वाले हैं वहीं विकेट की बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो इर्वन लुइस रिमल पॉविल और पृत्वी शाह को पिक किया है इस टीम के लिए और र अकहलेगा हम इस तरह पर कर सकते हों तो कहने हम इस तरह कर सकते हैं या सेम भी जा सकते हैं चलिए फ्लाल हम इस तरह कर लेते हैं दोस्तो वहीं आपर इकर बात की जाए टीम 3 ही तो डारेक्ट टीम 3 के टीम प्रिवू की बात करेंगे जिसमें रिशपपंध हमारे कैप्टेन पिक रहने वाले हैं मेडर ओर में बैटिंग करते हुए नजर आएंगे और काफी जादा भरोसे बंत की लाड़ियों में से एक है और पेस गेंदवाजी को लीड करते हैं अपनी टीम से तो दोस्तों इनको हमने वाइस कैप्टेन पिक किया हुआ है तो ये दोनों हमारे कैप्टेन वाइस कैप्टेन पिक जाएगा अब बात करेंगे टीम 4 की दोस्तों टीम 4 का टीम प्रिव्य क्या रहने वाला है आईए बात करते हैं लेकिन इससे पहले दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप अपी तक हमारे टेलिग्राम चैनल से नहीं जुड़े यहाँ पे आपको दोस्तों फाइनल टीम अप्डेट मिल जाएंगी जो भी अप्डेट होगी और इसके लाबा जो पिछ होती है मलगी क्या बोलते है जो पिछ रिपोर्ट आती है वो हम आपको यहाँ पर प्रोवाइट करा देते हैं दूसरा तरीका सही तरीका है कि आप अपने टेलीग्राम के सर्च में जाके टाइप कर सकते हो R1D11 जैसी टाइप करोगे R1D11 वैसे हमारे टेलीग्राम चैनल आ जाएगा आप इस पे क्लिक करके ओपन दबा करके इसको पे जॉइन का बटन दबा कर लीजेगा तो बहत आसान तरीके से जॉइन का बटन देखे यहाँ पर इस तरह नीचे मिल जाएगा आपको जब हमारा टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा फैमली मेंबर जरूर देख लीजेगा तो यहाँ पर join हो जाईएगा तो इस तरीके से आसान तरीके से आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाईएगा तो team 3 थी दोस्तों यह अब बात करेंगे team 4 की team 4 की बात करेंगे यहाँ पर देखे captain wise captain interchange किये हुए यानि कि नौटजे को हमने captain pick किया हुआ है रिशपंत हमारे wise captain pick रहने वाले हैं क्या रहने वाला है team 3 तीम 4 के लिए तो इसमें हमने content decock को pick किया हुआ है थोड़ा से यहाँ पर हम देखे थोड़ा सा कुछ different कर रहे है कि यहाँ पर pick नहीं किया हुआ है लेकिन यहाँ पर content decock को pick किया हुआ है इस team के लिए और यहाँ पर इशपंत रहने वाले हमारी team में वहीं आप अगर बात की जाए बैटिंग section की तो कुनाल पांडिया है दोस्तों इस team के लिए बट देखे मुझे लगता है कि फिर यहाँ पर मंदी नहीं होने चीए यहाँ पर होने चीए बदों नहीं बट आपकी मर्जी है दोस्तों फिर यहाँ पर देखे और रांडो section से चार प्लेयर है तीन प्लेयर है जिसमें कुनाल पांडिया अक्षर बडेल और जैसन होल्डर रहेंगे दोस्तों वहीं यहाँ पर बात कि जाए बॉलिंग सेक्षन की तो नौट जे आवेश खान और सर्दिल ठाकुर रहने वाले हैं तो यह हमारे टीम हो जाएगी टीम 4 टीम 4 में कैप्टन वास कैप्टन इंटरचेंज है टीम में यहाँ पर डेविड बॉर्णर कैप्टन और कुंटे निकॉक वास कैप्टन पिक रहेंगे दोनों ही ओपन करते नजर आएंगे दोनों ही दोस्तों काफी शांदार खिलाडियों में से एक हैं अगर दोनों का बैट चला तो दोनों ही काफी अच्छा कर सकते हैं जैसे कि मैंने अभी प्लेयर बैटल आपको दिखाया था अब मैं आपको फिर से दिखा दूँँगा अभी थोड़े दे में दिखाने बारा हूं देखें यह टीम फाइव है यह चीज़ जरूर धियान रखिएगा यहाँ पर देखें रहमन को हमने पिक क्या हुआ है कुल् सब्सक्राइब करेंगे बैल आइकन दवा दिखेंगा ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे वो आप तक तुरंत पहुच जाएगा अच्छा इस टीम में आप क्या कर सकते हो यह थोड़ा ध्यान दिखें इस टीम में हमने क्या किया इस टीम में हमने दोस्तो टीम 6 में क्या है टीम 6 में दोस्तो कैटन वाइस टेम ऑरबर इस टीम के रहेंगे यहाँ पर अगर बैटिन सक्षेन की बात कि जाए तो डेविड वाण वाण ए गार इस टीम के लिए त्वही वाण जिसमें हमारे रहमन रहने वाले नॉट से रहेंगे आविश खान और कुल्दीव यादव रहने वाले हैं तो इस तरीके से ये चार प्लेयर हम पिक करके चल रहे हैं बॉलिंग सेक्शन से तो ये हमारी टीम 6 हो जाएगी दोस्तों ये चार प्लेयर हमारी टीम 6 में रहने वाले हैं बॉलिंग सेक्षन से उमीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजीगा क्योंकि आपका एक लाइक मोटिवेट करता है हमें बैस्ट करने के लिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नीगे हो हमारे चैनल रैंक 1 को तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा बैल ऐकन दबा दिजेगा ताकि जो भी वीडियो हम अप्लोड करेंगे वो आप तक तुरंत पहुँच जाए और दोस्तों हमारे टेलेग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाएगेगा जिसके बारे में जुड़ने का तरीका मैंने आपको वीडियो में बताई दिया है उमीद करते कि आप हमारे दोरा की कई प्रेडिक्शन और दीगे इंफ्रमेशन से पैस टीम की रेट कर लेंगे और आपकी टीम रैंक बन की पोजिशन प्राप्त करें इनी सुब्कामनाओं के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद लेकिन जाने से पहले प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा और सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा धन्यवाद दोस्तों